बच्चों, इन पत्रों ने यह साबित कर दिया था कि यह युद्ध हुआ था 200 सालों तक। अंग्रेज़ों ने हमारे देश पर राज किया था, उसके खिलाफ हमारे भारतीय सैनिकों और भारतीय नेताओं ने जो युद्ध छेड़ा था, उसकी कितनी जमीनी मजबूती थी, इन पत्रों ने ये साबित कर दिया है। इन पत्रों के द्वारा सही जान पाए हैं हम कि उस समय जो संग्राम छिड़ा था, जो युद्ध छिड़ा था, उसकी वास्तविक भूमिका क्या थी। किसी भी पत्र पर सिर्फ़ महात्मा गांधी इंडिया लिख जाता तो वो पत्र महात्मा गांधी के पास अपने आप पहुँच जाता। आज़ादी के आंदोलन की कई अन्य महान हस्तियाँ उनके साथ भी ऐसा ही था। महात्मा गांधी जी के अलावा उनके साथ जुड़े हुए आज़ादी के आंदोलन में बहुत सारे महान हस्तियों ने हिस्सा लिया था। उनके साथ भी कुछ ऐसा ही था। उनके नाम पत्र के ऊपर लिख जाते थे और वो पत्र सीधे उनके पास पहुँच जाया करते थे। बच्चों लोग उन्हें देश विदेश से पत्र लिखते थे, पर पत्रों का जवाब देने के मामले में उनकी बराबरी नहीं थी। वो हर किसी का पत्र का जवाब अवश्य देते थे। जब लिखते समय उनका दाहिना हाथ थक जाता तो वो बाएँ हाथ से लिखना शुरू कर देते। महात्मा गांधी ही नहीं, आंदोलन के तमाम नायकों के पत्र गांव-गांव में मिल जाते हैं। आजकल भी जो पुराने लोग बचे हुए हैं, हमें उनके द्वारा लिखे गए पत्र उनके पास गांव-गांव में मिल जाते हैं। बच्चों, पत्र भेजने वाले लोग उन पत्रों को प्रशंसा के युक्त पत्र से कम नहीं मानते हैं और कई लोग तो उन पत्रों को फ्रेम कराकर भी रख लिया है। ड्राइंग रूम में इन पत्रों को एक फ़ोटो फ्रेम में फ्रेम कराकर बहुत अच्छे तरीके से सहेज कर रखा गया है। पत्र पाठक के मनोभाव पर एक जादूगर की तरह असर छोड़ता है, उन पर एक गहरा प्रभाव छोड़ता है। ऐसी बहुत सारी कहानियाँ हैं और बहुत सारी फ़िल्में हैं जो पत्रों पर ही आधारित कहानी पर लिखी गई है। महान लोगों के द्वारा लिखे गए पत्र जिन्हें सहेज कर रखा गया है, किसी प्रमाण पत्र से कम नहीं है। सुमित्रा नंदन पंत जी के द्वारा लिखे गए 200 पत्र जो हरिवंश राय बच्चन जी के नाम लिखे गए और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के पत्र, इन दोनों के पत्रों को एकत्र करके हमको लिखा है, कहानी में संकलित किया गया है तथा पत्रों के आईने में दयानंद सरस्वती जी समेत कई अन्य महान लोगों के द्वारा लिखी गई पुस्तकें भी आपको मिल जाएगी, जिन्हें पढ़कर आप उस समय के पत्रों के बारे में जान सकते हैं।
महात्मा और कवि के नाम से महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के बीच सन 1915 यानी 1915 से 1941 के बीच के पत्राचार का संग्रह प्रकाशित हुआ है, जिसमें बहुत से नए तथ्य और उनकी मनोदशा का लेखा जोखा मिलता है। महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा 1915 से लेकर 1941 के बीच लिखे गए पत्रों को छापा गया, जिसमें बहुत सी हकीकत को जागरूक किया गया और उनके मन की दशा का हिसाब किताब भी मिलता है। जब भी हम इन पत्रों को पढ़ते हैं तो उस समय की हकीकत को जान पाते हैं। बच्चों, भारत में पत्रों को लिखे जाने की और उनके एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाने की परंपरा बहुत पहले से शुरू हो चुकी थी, पर इसका असली विकास आज़ादी के समय ही हुआ। तमाम सरकारी विभागों की तुलना में सबसे ज़्यादा विकास गुडविल डाक विभाग ने किया, जिसका अर्थ है वो पत्र जो अनौपचारिक है, अर्थात एक दूसरे को लिखे गए अनौपचारिक पत्र। पत्र लेखन की कला और पत्र एक दूसरे को भेजना लोगों को जोड़ता है। आज के समय में भी चिट्ठी पत्रों ने अपने महत्व को खोया नहीं है, अपनी हैसियत को बरकरार रखा है। आज भी लोगों को चिट्ठियाँ पत्रों का इंतज़ार रहता है। आज भी अलग अलग स्थान के लोग, कठिन रास्ते में रहने वाले लोग, पहाड़ों पर, रेगिस्तान में, बर्फ़ में और जंगलों में चिट्ठी और पत्रों का इंतज़ार बहुत ही बेचैनी से करते हैं। चाहे शहरी इलाकों में शानदार हवेलियाँ हो या फिर झोपड़ियों में रहने वाले लोग, या फिर गाँव हो या फिर बर्फबारी के बीच जी रहे पहाड़ों के लोग, आज भी खतों का ही सबसे ज़्यादा इंतज़ार करते हैं। बच्चों, किसी को खत पहुंचाना होता है या किसी को मनी ऑर्डर के द्वारा पैसे पहुँचाने होते हैं, इन सब सुविधाओं के लिए लोग डाकघर ही पहुँचते हैं। आप जहाँ भी देखें, हर मोहल्ले में, हर गाँव में, गली में, शहरों में आप डाकखाना अवश्य ही पाएँगे। बच्चों, दूर देहात में लाखों गरीब घरों में चूल्हे मनी ऑर्डर अर्थव्यवस्था से ही चलते हैं। गाँव या गरीब बस्तियों में चिट्ठी या मनी ऑर्डर लेकर पहुँचने वाला डाकिया देवदूत के रूप में देखा जाता है। गाँव में लाखों गरीब घरों में चूल्हे मनी ऑर्डर द्वारा आए पैसों से ही चलते हैं। घर में कमाने वाले लोग दूर शहरों में काम करते हैं और वो मनी ऑर्डर के द्वारा पैसे घर परिवार के गुजारे के लिए भेजते हैं।
गाँव या गरीब बस्तियों में चिट्ठी या मनी ऑर्डर लेकर पहुँचने वाला डाकिया देवदूत के रूप में देखा जाता है। उसकी पूजा की जाती है, जैसे वो दरवाजे पर आ गया, मानो ईश्वर ही आ गए हों।